हलो गैस आप सभी का अपने चर्मा का टॉक्स में स्वागत है तो गैस आपके सामने है स्क्रीन पे वाइन्स की बॉटल आप में इसे कौन-कौन पीता है बताना जरूर तो यहां पर गैस वाइन्स की बॉटल से मेरा मतलब यह है आई प्यो से लेके हम जो रिव्यू करते हैं यहां पर इसी से रिलेटेड एक कंपनी जिसका नाम है सुला वाइन याड आपके सामने आ चुकी है इसका जो डीटेल रिव्यू है इस वीडियो में करने वाले हैं और यहां पर हम जानेंगे क्या इस आई प्यों में अप्लाई करना चीए नहीं करना चीए क्या बेनिफिट् पूर्डन चीज़े पहला आपको इस वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है कि आपका सपोर्ट बहुत ही जरूरी है दूसरा यहां पर चैनल वीडियो को पूरा देखना है ताक कि आपसे कोई डीटेल मिस ना हो और सब कुछ आपको सांज में आए करते हैं स्टार्ट डीटेल से 12 को यह ओपन होगा 14 को क्लोज होगा 19 को इसका होगा और इसके लिहाद से हमें जो 357 है शेयर उसको भी 5 से मल्टिप्लाई करना पड़ेगा और अगर जो हम देखे तो इसका जो प्राइजम आएगा हमारे समझने के लिए प्राइजम तो इसक लेकिन 1785 रुपए पर एक शेयर हमें यह स्टेंडर्ड फेस्ट रलू का ओफर कर रही है तो यहाँ पर इस रेटेलर्स के लिए 22 शेयर का एक लॉट बनने वाला है और जो इशू का साइज है वह 960.35 करोड का है जो की पूरा का पूरा ओफस है यह पैसा प्रमोटर्स के ल लेकर रखा हुआ लिंकिन टाइम का अगर जो आया आई पी ओ तो देखा जाएगा लिंकिन टाइम वही जैसे हम लेटिं टाइम के नाम से जानते हैं रिजिस्टर आ रही है के फिंटेक हमेशा आई पर लाटमन टाइम से देता है इसलिए यह सही भी लगता है और भी कई सा आती हैं देखें तो जैसे रासा हो गया दिन्दोरी हो गया दासोर्स हो गया सन्तोरी मदरा दिया ठीक है और यह सब सुला ब्रांड के नाम से आती है आप वाइन है नहीं मांगते होगे आप अगर जो जाओगे वाइन शॉप पे तो आपको सुला वाइन कहना पढ़ेगा और बाकि यह सारी इनकी category होगी यहाँ पर इस company का जो business है वो दो category में divided है एक तो production और distribution wines and spritz का दूसरा sale and service from ownership and operation of wine tourism venue का ठीक है ठीक है ठीक है यह simple से भासा में देखो आप यह wines बनाती है और सबसे बडियो पता है यह इनके हाँ कई है पूने अब जब जब जाओगे न अगर जब पूने रहते हो या पूने कभी जाओ तो आप 500-600 रुपर लगता है आप जाके इनका जो manufacturing unit है न कै यह इनोंने जो fields है जहां पर यह ग्रैप्सन और यह सारी चीज़ों काते हैं इनके खुद के ही है इससे इनको ज़्यादा profitability बनती हुई दिखती है सुला वाइन आड के ठीक है यह वहीं का screenshot की website से लिए है मैंने तो कि सिंपल सी बात है wine बनाती है production करती है sell करती है और distribution करती यह पूरा कम खुद में करती है यहाँ पर जो company है वह चार category में अपने wines को sell करती है एक है elite दूसरा premium तीसरा economy चौथा popular और यहाँ पे अगर जो मैं बात करूँ ऊपर के दोनों elite और premium category उनसमें से 61% revenue इनको generate होता है और rest 39% इनको economy और popular से generate होता है यह इनकी categorized हो गई मतलब wines क ठीक है price के tag के हिसाब से तो यहाँ पर market share इनका बड़ा है ही है साथ में के पास 56 से जादा different labels की wine है चार इनके पास own production facility है और दो lease पिले रखी है इनके पास इंडिया की largest network है wines को लेके जो की करीब 13,000 retailers touch point को cover करती है और यह 2021 का data है यह D2C में भी काफी active है और यहाँ पे इस के पास 50 distributors, 11 corporate, 14 license seller, 7 company deport, 3 defense unit बदर defense को भी supply करते हैं है 30 September 2022 के data according और 30,000 points of sale है including 3500 retail touch point और 9,000 house and restaurant catress 31 मार 2022 का data है तो यहाँ पे काफी ज्यादा हमें aggressive यह देखने को मल रहा है अपने business में और काफी ज्यादा हमें broad area देखने को मल रहा है तो अब यह जो है सही है नहीं है business जो ह वो financials पर हम एक बार समझने कोईश करते हैं और financials company की हम देखते हैं यहाँ पर गाइस 31 March 2020, 2021, 2022 और September 2022 का data देखेंगे यहाँ पर यह देटा हमें नहीं देखना है इसको हम करते हैं ignore ठीक है तो यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं एसेट से 831 करोड का एसेट था जो की घरता हुआ हमें दिखा लेकिन बहुत थोड़ा सा सब्सक्राइब सेप्टेंबर तक का data यह और देखा जाए तो यहां से 5-6 मिन के पास और बचेंगे तो इसको डबल कर सकते हैं आपकी करीब 1400 कर लेंगे ऐसेट यह अगर जो ऐसा ही बढ़ा है लेकिन जो बढ़ा रहें यह पि यहां पर 225 करोड़ में बनता हो दिख रहा है 2022 में 225 करोड़ या 560 करोड़ कर सकते हो तो यहां पर फिछले साल से हमें बढ़ता हुआ ही दिएगा लेकिन बहुत ज्यादा ग्रूथ हमें यहां देहने को नहीं मिल रही है इसमें प्रॉफिट की बात रहें तो 2020 में माइनस है वह ऐसा नहीं कह सकते है बहुत आउटस्टेंडिंग परफॉर्मेंस कह सकते हैं ठीक है लेकिन यहां पर भाई लॉस था रिकवर किया लॉस रिकवरी के बाद तीन को दिखा है और यहां पर बढ़िया ग्रोथ दिखाई है और जो सेप्टेंबर का डेटा यहां दिया थ तोटल देखूं तो इन्होंने कम तो किया है ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है देखो न कम किया हर बार कम किया है लेकिन दो सालों में माद 2020 से लेके माद 2022 के बाद मैंने च्छे मैंने और जोड़ लिए दो से धाई सालों में इन्होंने करीब 155 करोड कम किया है उसके बावजूद भी यह जो है पैसा नहीं उठा रहे हैं यह सिर्फ उठा रहे हैं अपने लिए यानि की प्रमोटर्स के लिए पुरा पुरा ओएफस है बिल्कुल भी कंपनी को पैसा नहीं देने वारे तो भाई कि आप 214 करोड कवर करने में मानता हूं मैं अगर जो आप अच्छे है ठीक है आप एक्सपेंशन करते हैं आप कहीं खुद का प्रोड़क्शन बढ़ाते हैं तो समझ में आता कि ठीक भाई उससे बढ़ा के आप कम कर लोगे आपने 100 डेट्स अकोर्ट भी आकर जो फ्रेश आपको एक शेयर पर शेयर पर 35 फैसे कमाने का मौका मिल रहा है अगर जो मैं पी रेशियो की बात करूं तो इसके प्राइस में में आप डिवाइड कर दो इसका एपिस अंडिंग पर आपको आ जाएगा यह करी 54.67 इसका पी रेशियो किसी भी सिरका किसी भी आइप इस तर आपके देखोगे तो मैंने स्टाटिंग आपको बदाता है कि इनका एक शेयर 1780 रुपए का स्टेंडर्ड फेसेल लुप मतलब पहले ही अपने शेयर के टुकडे करके हमको दे रहे हैं तो इस पीर कंपैरिजन भी हम देख लेता है इसमें पीर कंपैरिजन में इनकी जो प खेतान इन से सस्ता है लेकिन बाकी दोनों कंपनिया महंगी है और यहां ठीक है महंगी है और यह ठीक ठाक से हमें देखने को मल रहा है वैलिवेशन के पहलों पर यहां पर एक पॉइंट और भी है आईपियो डायलूट कर रहे हैं अपना होल्डिंग 28.44 परसन प्री परसन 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 उसके बाद भी और यहां पर मार्केट इसको भी बहुत ज्यादा नेगरिटिव काउंट करेगा तो अचलिए देख लेता हम फाइनली कि इस सारी कहानी से हमें क्या समन में आया है और इसको भी हम एड़ करें तो गईस अब इस आईपियों में पैसा लग प्रॉफिट बॉक करवा है वही मैं बताऊंगा आपको उसके यहां पर तीन इंट्राडे कॉल दी थी जिन से कि स्टॉपला सेट हुआ है और बाकी दो में गें देहने को मिला है और इसके साथ साथ आप देखने को मिल दागा यहां पर निफ्टी बैंटी इंट्राडे बी निफ्टी बैं निफ्टी के मेजर लेवल और आज जिसने भी उस लेवल पर काम किया होगा बहुत ही मोटा पैसा बनाया होगा तो यहां पर गईस आपके लिए चैनल जान करना बहुत है ज़रूरी है निचे डिस्क्रप्शन में नंबर एक पे सकाल निंग मिल लागा सब्सक्राइबर्स लागे चैनल बनाके बैठें और कई सारे चैनल बने हुए तो सही चैनल से तकी आपको बहतर अपडेट मिल सके हम वापस देखते हैं सुला के बारे हमने सब कुस देख लिया वैलेशन के पहलू पर हमें महंगी थोड़ी से देखने को मल रही है प्राइ इस बेंड जो है दो की फेस वैल्ली पे 200-250 के आसपास आता तो बेरेखाल से बढ़िया लिस्टिंग के उम्मीद होती है लिस्टिंग यहां पर सब्सक्राइब और दूसरी बात यहां पर किस ने डाला है इसमें पैसा मतलब आईप्यों की प्री ओपनिंग में जो पैसा ड जबकि यहां पर डिमांड काफी अच्छी निकल दे रही ती लेकिन प्राइस बन जब लोगों ने सुना तो यहां पर डिमांड कम निकले लेगी तो भाई आच से 10 परसंड की लिस्टिंग इन में अगर जो मिलेगी तो क्या ही कर लोगे इसका तो बहतर नहीं है साथ में य वाला वीडियो रहा है 100% और लिस्टिंग डिश्टर जी भी देख लो आज के दिन मैंने बताई थी जहां बोली हैं वहीं लिस्टिंग हो यह 99% प्लस की अकुरेसी आपको देहने को में लागे इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत जरूरी ताकि आप हमेशा बहतर पर पस अपडेट करते हैं तो करते हैं चैनल को सब्सक्राइब करते हैं वीडियो का एं थांची वाचिंगे इस प्लीज टेल इस्टेवली एंड बाबाबा फो ना